नमस्कार आजना वर्चुल क्लास्रूम ट्रेनिंग सेशन मों आप सवनों हार्दिक स्वागत छे आजे हूं ITM मों चालता RFM ट्रेड ना लेशन वल्लुमेट्रिक एफिशेंसी वीशे आप सवने माहित याफिश वल्लुमेट्रिक एफिशेंसी एटले शू तो रेफ्रिजेशन सिस्टम ने अंदर कॉम्प्रेसर ये रेफ्रिजेशन सिस्टम नों हार्ट क्या वाई कॉम्प्रेसर वगर रेफ्रिजेशन सिस्टम मा कई वस्तु पसिबल न थी वे compression नी volumetric efficiency एटले के compressor जे refrigerant गेस आपड़ो जे होए यहने compress करी अन्य सिस्टम में फरतो राखे छे तो compression नी volumetric efficiency एटले केटला कदुनो रेफिरिजरंट यहनी अंदर दाखल थाई छे compression नी अंदर अन्य एमों थी केटलो रेफिरिजरंट गोंप्रेस थे यहने बहार निक्ड़ेशे सिस्टम में यह वस्तुनों जे गुणो तर छे एनने जनरली volumetric efficiency शिम्पली आपड़े ओडखे छी पर volumetric efficiency नी थोड़ा उंडान पूरोक अभ्यास आपड़े slide द्वारा फिपीटी प्रेजन्टेशन द्वारा समझीशू को volumetric efficiency प्याला तो volumetric efficiency नी व्याख्या जोई है आपड़े सामानिय तो compressor में प्रवेश्था फ्रेज वेपर ना जथा अने piston ना displacement ना गुणत तर ने volumetric efficiency तरीके ओड़ोखाम आवे छे कोंप्रेशर में जे फ्रेज वेपर रेफ्रिजनेट अंदर प्रवेश्यो ए अने compressor नो जे piston नो एननू displacement जेतलू जेतला कद नी अंदर एक अधिना गुणत तर ने volumetric efficiency तरीके ओड़ोखाम आवती वेचे आ सामानिय अनी व्याक्या थे येना अगड़ेनू सूत्र आपड़े जोईए तो volumetric efficiency एटले खरेखर pumping करवाम आवेलो गेस नो जथो कोंप्रेसर द्वारा खरेखर केटला जथानो गेस कोंप्रेस करी यहने यहमथी बार निकड़ा मा आवे छे ए जथो भागया theoretical गणात्री करेलू गनफड theoretical गणात्री एटले के कोंप्रेसर नो जए सिलिंडर होए ए सिलिंडर नो कद जे आपड़े जोई है के यहनी लंबाई होए यहनी पड़ाई यहनो डायमेटर जे होए तो यहना आदार यहनू जे गणफड नकी करेलू होए गणफड जे गणात्री करेलू होए यह खरे खर यहनू गणफड गुणया 100 लेके खरे खर पंपिंग करोमा आवेलो ग्यास नू जथो गुणया 100 बागया थिये रिकली गणात्री करेलू गणफड आस उतरना आदार आपड़े कोंपुरीक न 재미 volumetric efficiency सोधी सकता हो यह , प्याला तो कोंपुरीजर विशे आपड़े थोड़ो कोणो ख्याल म defense lire लिए , जो खेथी कोंपुरीक नी volumetric efficiency SNS हमां , तकलिप ओची पड़े तो कॉंप्रिशन नी अंदर मुखे तो या खागो वए तो प्यालू तो होए पिष्टन यानी अंदर जे आपने फिगर नी अंदर बताविलू छे आज ये चे ये नसु क्यावाई पिष्टन पसी आज सिलिंडर जे जे नी अंदर पिष्टन अप डा ये जेग्या थी रेफ्रिजरंट लो प्रेशर रेफ्रिजरंट कॉंप्रेशन नी अंदर दाखल था तो है शिलिंडर नी अंदर ये छे इनलेट पोर्ट अन्ने बिजो छे आउटलेट पोर्ट ये डिश्चार्ज वाल्व जे नके ही आपड़े कॉंप्रेस था ये लोग टोमफ्रेट सेंटर बी ली डी सि अनै ज्यारे सवती उपनी पॉजीचन मों है तो एना क्या वाए टोप्रेट सेंटर ती डीसी अनै टोप डेट सेंटर अन्ने cylinder head ये बन्ने वच्चे नुँझे भाग रही जा तो ये जग्या खाली रहती हुए येना क्या वाई clearance volume तो आ थे compression ना भाग आने cylinder piston विशे नी जनरल मा ही थी येना थे आगर आपने जो ये compression ना स्टोक तो compression स्टोक मा बे स्टोक जनरल से था हुए छे एक छे सक्षन स्टोक सक्षन स्टोक एटलेगे जारे compressor मा सिलिंडर मा पिस्टन जी आरे TDC पोजिशन थी BDC तरफ आवे त्यारे सक्षन वाल द्वारा रेफ्रिजरंट वायू सिलिंडर नी अंदर ख्याचा आए छे जेने सक्षन स्टोक के वा मा आवे छे TDC, BDC ले टोप डेट सेंटर थी बोटम डेट सेंटर उदिमा पिस्टन जी आरे गती करतु है नीचे नी तरफ ये समय कॉंप्रेसर सिलिंडर नी अंदर व्यक्यूम प्रेसर क्रेट थे से और जेना कारण है जे सक्षन लाइन नो गेस असे ए सिलिंडर नी अंदर ख्याचा प्रेसर से तो ये स्ट्रक न क्यावाय सक्षन स्ट्रक एना थी आगळ और कॉंप्रेसर श्ट्रक तो सक्षन स्ट्रक दर्मियान शिलिंडर नी अंदर जे गेस आयलो हो है एक गेस पर पिस्टन BDC थी TDC उपर गती कर से लेका बोटम डेट सेंटर थी टोप डेट सेंटर तो इश जर्मियां जे च्रोक ठतो वह ये श्टोक ना केवखा है च्रोक के और स्च्रोक कर कि या फिगर नी अंदर बतावी ला चे पिष्टननी पोजिशन न आधार तो आपे अलों छे जे पिष्टन नी top date center आपेली छे position top date center हेले शाँ थी उप्पर्नी position उप्पर्नी side piston जही सके नई ए conditioner head औने piston नी top date center बचमेदी आफे जग्या छे एनन कैवा clearance space पिष्टन top date center थी bottom date सुधी गती करवानू चालू कर से तो ए समय जे इनलेट पोर्ट से तियां थी रेफ्रिजन्ट वायू सिलिंडर नी अंदर डाखल थाशे और आज ये पोजिशन उपर पिष्टन अतार आल जेचे ये नहीं के वाई बोटम डेड पोजिशन था बोटम डेड सेंटर बीडी सी तो आ दर्मियां इनलेट वाल द्वारा रेफ्रिजन्ट वायू सिलिंडर नी अंदर बराशे आ पोजिशन मों आया पछी बन्ने वाल क्लोस थाई जेशे इनलेट वाल अन्ने आउटलेट वाल बन्ने वाल बंद से वे जारे पिश्टन बोटम डेड सेंटर थी फरी पासो टॉप डेड सेंटर उपर गती करशे त्यारे आ स्पेस नी अंदर जे बरायला रेफ्रिजन्ट गेस अशे एना उपर दबाण क्रियेट थाशे अन्ने दबाण ना कारणे ए रेफ्रिजन्ट गेस हाई प्रेसर यह दे खिए आउटलेट वाल भनों ओपन थशे अन्ने आउटलेट वाल थी यह बार नी तरफ सिस्टं नी अंदर दाखल थाशे ऑल टलेट वाल ?टी जे रेफ्रिजन्ट वायू अचे एक कंडेन्शन नी अंदर दाखल थाईचे तो पैस यए सक्सन अन्ने कॉंप्रेसज कॉम्प्रेम्पे म्जां ब्रेक संवर घीप ब्राव करती है कि एकर नियांकि प्रतवह सेंट्र सो स्मृ ठाल उपले सिलिंडर ने अंदर बराएला अने जारे कॉम्प्रेशन स्ट्वक पुरो थाए ये समने हाई प्रेशर रेफ्रिजरंट गेस जे लाल कलरती बतावेला चे ए आउटलेट वालती बार निकर से अने सिलिंडर नो हेड अने पिष्टन नी बच्चे आज ये बाग लाल देखाए इटला बागना रेफ्रिजरंट वायू, हाई प्रेशर रेफ्रिजरंट वायू, दर वक्ते क्लियरंस वोल्यूम ने अंदर बराए रहतो होई छे तो ए बाग जे छे येना क्यावाई क्लियरंस, वोल्यूम अथा क्लियरंस, स्पेस वोल्यूमेट्रिक एफिशेंसी नी समझ आपड़ेज मेल अभिए के यहना कई रिते समझ वी तो वोल्यूमेट्रिक एफिशेंसी एटले कॉम्प्रेसर मथी कॉम्प्रेस थाई ने बहार निकल ता वेपर रेफिशरंट अने कॉम्प्रेसर सिलिंडर मों दाखल थता कूल रेफिशरंट वेपर ना जथा नो गुणत तर बीजी रित याब उल्मेट्रिक एफिशेंच हैं समझे आपड़े तो कॉंप्रेसर सिलिंडर द्वारा कॉंप्रेस ठाहेला वेपर रेफिलिजन्ट नू कद अने कॉंप्रेसर सिलिंडर ना कूल कद नो गुंत तर कॉंप्रेसर नू जे सिलिंडर छे यहनू कद अहीं थी तामें फिगर मों जोई शको छो के आजे छे ए टौप डेट सेंटर रेट लेगे यहनों हेड नो भाग छे अन अहीं आशेक ज्यारे पिश्टर नसे ए वक्ते आजे छे वाटम डेट सेंटर आपड़े गणिए तो तो कॉंप्रेसर नी अंदर छी सिलिंडर नी अंदर छी जे बाहार निकर तो गेस हो है यहनू टोटल कद अने आनी अंदर आज ग्यानी अंदर डाखल थाएला कूल वेपर रेफ्रिजेंट नों कद एब एक कद ना गुणोत तर्ज करी आपड़े तो एक गुणोत तर्ज यह आपने मल यह प्यवाए। कॉंप्रेसर नी वोल्यूमेट्रीक एफिसेंसी इफिसेंसी नी असर करता पड़ी भव तो वॉल्यूमेट्रीक एफिसेंसी नै कई कई वस्तो असर करी सके तो प्यालू चे प्रिशन बर जे लागतु है रेप्रिजन वायू शिलिंडर नी अंदर दाखल था है यह प्याला सक्षन लाइन नी अंदर ची पसार थे ने आवेचे तो यह सक्षन लाइन नी अंदर पसार था है तो सक्षन लाइन नी दिवालो साथे गेस ने गरशन जे था है यह गरशन ना कारणे जे अनरजी लोस थत्ति हुए तो यह ने च्यावाय वायर ड्रोईंग यह ना पची आगड़ जो यह तो सिलिंडर नोँ हीटिंग सिलिंडर पॉम्प्रेशन थाए पिस्टन नूँ सिलिंडर वॉल साथे गर्षन थाए अन्य गर्षन ना कारणे शिलिंडर नी जे दिवाल छे एक गरम थाए तो शिलिंडर नी दिवाल नी गरम गरमी जेशे इटिंग एना एनी एसर प्रम वॉलुमेटर क्याफिसेंसी उपर थती और पिस्टन रिंग लिके जोए अच्छवा तो तमारो जे वाल हुआ inlet वाल हुआ अच्वा outlet वाल जे आपर लोही ए त्यालू अस्तु छे clearance volume तो compressor clearance volume नी efficiency उपर असर सूथ हाई छे कि compressor clearance और रेफ्रिजन्ट वेपन नी compressibility ना कारण पिष्टन द्वारा cylinder ना swift volume करता ओची सक्षन वेपर प्रवेशे छे यह जे कद मोटू है यहना तमें compress करो तेनी density मोग वधार हो थाए अन्य कद यहनू घट्टू जाए अटले के compressible वस्तू छे तो यहनी compressibility और पिष्टन ना swift volume जे total swift volume है के जे भागनी अंदर पिष्टन अपथी डाउन सुधी movement करी सकतो है तो यह volume जे होई swift volume एना करता थोड़ा ओचा जथा नो वेपर अंदर दाखल थतो है छे compression stock ना अंते discharge वाल बन थाई जारे तो ए वाल बन थावा थी clearance space आपड़े आगर जोई एस clearance space वारी जग्या उपर वेपर रेफ्रिजरंट जे जह होई ए बरा अलो रहतो होई छे यह बार निकड़ी सकतो नथी compression stock नी अंतमो पन तो ज़्यारे suction stock चालू थाई त्यारे जे वेपर रेफ्रिजरंट जे clearance space नी अंदर रहलो होई यह फरेथी expand थाई प्याला अंदर सिलिंड अंदर ए एक्स्पांट थाई जाई एना पछी जारे अंदर नू जे pressure चे ए सक्षन लाइन ना pressure करता ओचू थाई जारे त्यारे सक्षन लाइन थी बीजो नव वेपर रेफ्रिजरंट अंदर सिलिंड अंदर दाखल थाई चे एटले सु थाचे कोंप्रेशन जे क्लियरन स्पेस अती एनी अंदर जे रादवाग में जे वेपर रेफ्रिजरंट डाखल थेलो अतो प्याल थी कोंप्रेशन स्ट्वक ना अंते जे भराय अलो अतो ये वेपर रेफ्रिजरंट एक्स्पांट थाई जाए औन पछी एनू शिलिंडर नी पुल कदतु जे सिलिंडर नुँ एक कद करता ओचु हुआई छे तो सक्षन निक क्री स्ट्रोक शरू थाये ते पहला जे वेपर अंदर क्लियर्ण स्पेसमा हो ए एकस्पांड थे जाई छे अन्ने त्यार बाद सिलिंडर मों सक्षन लाइन द्वारा नवी वेपर प्रवेश तो पिष्टन तेनी सक्षन श्ट्रोक दर्मियान नी सक्षन माटेनी क्रिया करे छे अन्ने कॉंप्रेशन मों सक्षन वेपर नो प्रवेश करावे छे अन्ने आ सक्षन वेपर सिलिंडर मों प्रस्रन थायेला वेपर सिवाईना भागमों प्रस्रे छे परन्तु सक्षन येटलू ओच्छू क्लियरंस राखो कई जेथी क्लियरंस ओचू हो ये तो क्लियरंस बाघिनी अंदर जे वेपर र curated भर येना थी आगर वायर ड्रोएंग नी वायर ड्रोएंग नी वाल्यूमेट्रिक उस्माना कोई पर्ण प्रकार ना व्याई वगर अच्वा कामना पर्फोमंस मों गटाडा वगर वहन पामता प्रवाही उपर आंत्रिक अच्वा बाहिया गर्शन ना कारणे दबाण मों गटाड़ो छाई छे आंत्रेक अच्वा बाहिया गर्षन ना कारणे ना दबाण देंदर गटाओ थाए और ये दबाण देंदर जे गटाओ थावानी प्रोसेस छे एनक यावाई वायर ड्रोइंग तो वायर ड्रोइंग कहीरी ते असर करें चे वल्लुमेट्रिक एफिसेंस युपर एजो ये सना काराणे थाए तो सक्षण वालनू वजण वज़े येनी जड्ता अने स्प्रिंगनू टेंसन आ बदाना आधारे जे प्रेशर डिपरेंस तही है क्रियेट थाए ये प्रेशर डिपरेंस ना आधारे सक्षण लाइन मती नवर रेप्रिजन शिलिंडर ने अंदर दाहा थतो वई छे एनो और ये थाए कि सक्षन वालोने कॉम्प्रेशन ना प्यासेज मथी वेपर प्रवेशे तेथी दबान तेनू गटे छे हे सक्षन लाइन मथी जैरे वेपर अंदर प्रवेशे सिलिंडर न अंधर तेरेश्ण न यासे गर्शन न यह अंदर जी वेपर जयसे यCUो दबान घटी जयसे साना कारण गर्शन ना कारण इटले दर वक्ते सक्सान स्टोके दार मियान चलिंडर में प्रवेश्थ्यक नवी वेपर रेफ्रेजնट पर्वहेश्यू प्रवेश Eigen दर वक्ते प्रेशर गट्तु जयतेます आम वाया ड्रोएंग नी सिधी असर वॉलुमेटरिक एफिशेंस यूपर थाई छे अने सिलिंडर में प्रवेस्ता वीपर रेफ्रिजेंट नूँ कद प्रेशर ना तफावात ना लिधे ओचु थाई छे प्रेशर नो तफावात ना लिधे एटले गे सक्षन लाइन येंद जे रेफ्रिजेंट होए एननू प्रेशर ओचु होए पसी तेहां थी ये पासो गर्षन थाई अने सिलिंडर न दाखल थाई इले गर्षन ना कारणे पासो प्रेशर नो व्य थाई अन्दर नी साइट जे प्रेशर होए ये बानना प्रेशर करता पन ओचु थाई जिसे अ जेटलो शक्क्यों वए टलो वधारे आपणे वेपर रेफ्रिजेंट सिलिंडर ननी अंदर दाखल करी शक्की शु नई अन्य ओच्छा जथा नो वेपर रेफ्रिजेंट अंदर दाखल थाई तो आपणे जे वॉल्यूमेट्रिक एफिसेंसी छे ये पन आपणने ओची मल सिलिंडर हीटिंग नी वॉल्यूमेट्रिक एफिसेंसी पर असर तो सिलिंडर हीटिंग नी असर करी रेफ्रिजेंट वेपर गरम थावा थी परफ्यक गेस वतो नथी वेपर रेफ्रिजेंट्टी ये होए एफ परफ्यक गेस वतो न थी एगरम थाई अन्छे घरमी ना काराण ये वेपर रेफ्रिजेंट्नु प्रसरन थाई गरमी ना काराण येना कदिनी अंदर वदारो थाई अने कदिनी अंदर वधारो थावा थी सिलिंडर्नी अंदर जे नौर्मल पोजिसन नी अंदर जे तलो रेफ्रीजेंट डाखल थाओ जो ये एना थी थोळों गणों ओचो रेफ्रीजेंट अंदर डाखल थेशे इना थी आगर वाल्व औने पिस्टन ना लिकेज नी असर तो सक्षन औने डिस्चार्ज वालनी आजू-बाजू मों थी बेक लिकेज थाए बेक लिकेज एटले जे जयलो हुआ है रेफ्रिजन ए छेलले जयरे इस्टोक पूरो थावा आवतो है ले थोड़ो गना रेफ्रिजन पाचो सिलिंडर नी अंदर आई जाए तो बेक लिकेज थावा थी अथवा कॉंप्रेशन ना पिष्टन मों गसारो नगशारो पड़वा थी पंपिंग थही ने मरता कदमो गटालो थाए छे पिस्टन मा गरसारो पड़े तो शुथा पिस्टन रिंग ने लिकेजिंग थाई जाए अने सिलिंडर नी जे वल हो है ए अने पिस्टन नी दिवाल ए बियाना बच्चे थोड़ी गणी स्पेस थाई जाती हो है तो ए स्पेस मा थी जारे कॉंप्रेशन स्ट्वाक दर्मियान वेपर रिफ्रिजरेंट कॉंप्रेस थाई जारे तो छे थोड़ो गणी ये लिकेजिंग स्पेस मा थी रेफ्रीजर्ण बार निकडी जतो हो है छे अने आपनने जोईये िटला जात्त् arrangements थाई अने डिस्टार्ज लाईन मा मलतो न थी तो ए गसारो था हो थी अच्च तो जर शारी सिती में ओक्मप्रेसंदाई पिस्टना इसीलिंडर जयारे बनायेला वही चारी सिती में ओकें प्रसीज़न पुरवक बनायेला वही छे अने सक्षन्स्ट्वक नी सरू आत वक्ते सक्षन्स्ट्वक ज्यारे सरू थाए ते वक्ते सिलिंडर मों विपर प्रेसर थुड़ाग प्रमणमों रहे छे तेमां डिस्चार्ज वार पूरेवबुरो बन थाए ते पहला कॉंप्रेसर नी सिलिंडर मों हाई प्रेसर विपर ल तो आप्रम्हाणे सक्षन श्ट्वक दर्मियान सक्षन वाल बन थाए प्याला सक्षन लाइन मथी वेपर रेप्रेजन पाची सक्षन लाइन नियंदर जती र्यती वाई छे तो आर इते वल्लिमेट्रिक एफिसेंसी मों आ बदा परिबड़ो असर करता वाई छे तो कॉंप् कॉंप्रेशन नो ए सिलिंडर न दी अंदर पिष्टन आरेते वर्क करतो है पिष्टन नी रचना जो ये तो कनेक्टिंग रोल आरेते रिष्ट पिन्थी लगाएलो होई छे नीचे क्रेंक्साप्ट होई छे मोटी रेफ्रिजेशन सिस्टम होई तो एमां मल्टी स्टेज कॉंप्रेशर होई त्या एक करता वादारे पिष्टन नो उप्योब करवा मावतो होई छे आ पिष्टन नी उपर सक्षन वाल डिस्चार्ज वाल आपेलो छे पिष्टन जारे नीचे जाए टी डीसी थी बी डीसी तरफ त्यारे शुथासे अंदर जे सिलिंडर ने स्पेस होई त्या सुन्ने अवकास क्रेट था है यहना लिदे वाल अंदर नी तरफ ख्याचा शे अन्य सक्षन लाइन मोथी रेफ्रिजेंट अंदर नी तरफ आफ से सक्षन वाल थी जारे पिष्टन नीचे पॉजेशन मोझा टी डीसी थी बी डीसी तरफ लेशु थासे अंदर सुन्ने अवकास क्रेट थी होई प्रेशर रिड्यूस था है अंदर यहना लेशु थासे सक्षन वाल ओपन थासे अन्य जे लो प्रेशर वेपर रेफ्रिजेंट वाए अंदर आफ से जारे पिष्टन बॉटम डेट से अंतर थी है वे टॉप डेट सेंटर तरफ गति कर से त्यारे प्रेशर ने अंदर वधार हो थासे अटले सक्षन वाल बं थासे अन्य प्रेशर ने लिमिट अमुख प्रेशर करता वधी जाए यह वक्ते डिस्चार्ज वाल ओपन थासे दिश्चाज वाल ओपन था एटले हाई प्रेसर रेप्रिजन्ट होए ये बार निकड़ सहाई थी आप अन्य वच्छे जे स्पेस रे एना क्यावाई क्लियरां स्पेस एक लियरां स्पेस नी अंदर दर वक्ते थोड़ो गणों कॉम्प्रेस तेलो वेपर जमार रहत होए छे अन्य ज्यारे फरीद थी सक्षन स्ट्रोक चालू थाए ये पहला एक गेस प्रसरन पाम से अन्य ए फिटले सु थाशे जे कद अशे वेपर रेफ्रिजेंट नू जे कॉम्प्रेस तेने दर वक्ते बाहर जाओ जो ये मां गटालो थाशे वल्मेट्रिक एफिसेंसी उपर असर करता परिबड़ो काया काया चे तो प्यालू छे कॉम्प्रेसर क्लियरांस बीजो छे वायर ड्र असर करता हुए छे तो आध है वल्मेट्रिक एफिसेंसी विशे नी समझ बस आट लूज आपार